नमस्कार, मैं हूं आपके साथ ज्योत्सना और आपका हार्दिक अभिनंदन है हमारे कार्यक्रम निर्जला एकादशी में, जिसके बारे में आपको संपूर्ण जानकारी आज हम आपको देने वाले हैं इस खास कार्यक्रम के माध्यम से। तो चलिए जानते हैं निर्जला एकादशी के विषय में। भगवान विष्णु को समर्पित एकादशी तिथि साल में 24 बार पड़ती है। इनमें से सभी से एकादशी व्रत को महत्वपूर्ण माना गया है, लेकिन ज्येष्ठ माह में पड़ने वाली निर्जला एकादशी बेहद खास होती है, क्योंकि इस व्रत में अन्न के अलावा जल भी ग्रहण नहीं किया जाता है। अगर आप निर्जला एकादशी का व्रत रख रहे हैं तो आपको अगले दिन यानी द्वादशी तिथि पर जल ग्रहण करना चाहिए। इस साल nirjala_ekadashi 18june को है, तो आप इस व्रत को पूरा करने के बाद 19 जून को सूर्योदय के बाद जल ग्रहण करें। nirjala_ekadashi में अन्न के अलावा पानी ग्रहण करना वर्जित होता है। इस एकादशी व्रत में सूर्योदय से लेकर अगले दिन यानी द्वादशी के दिन सूर्योदय तक अन्न और पानी नहीं पिया जाता। हालांकि बीमार होने की स्थिति पर पानी ग्रहण कर सकते हैं। nirjala_ekadashi व्रत गर्भवती महिलाओं को नहीं करना चाहिए। वह भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की पूजा कर सकती हैं। ऐसी मान्यता है कि nirjala_ekadashi व्रत का पूर्ण फल जातक को तभी प्राप्त होता है जब अगले दिन व्रत का पारण किया जाए। इसके बाद श्रद्धा अनुसार गरीब लोगों में अन्न, धन और वस्त्र का दान करना चाहिए। इसके अलावा nirjala_ekadashi के दिन तुलसी के पौधे को नहीं छूना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि मां लक्ष्मी एकादशी व्रत करती हैं, तो ऐसे में पौधे को स्पर्श करने से उनका व्रत खंडित हो जाता है। nirjala_ekadashi के दिन तामसिक भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए। वहीं आपको बताते हैं पंचांग के अनुसार किस तरह से है ये एकादशी। ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि की शुरुआत 17 जून को सुबह चार बजकर तैंतालीस मिनट से होगी। वहीं इस तिथि का समापन 18 जून को सुबह छह बजकर चौबीस मिनट पर होगा। ऐसे में nirjala_ekadashi व्रत 18 जून को किया जाएगा। nirjala_ekadashi व्रत का पारण 19 को सुबह पाँच बजकर तेईस मिनट से लेकर सात बजकर अट्ठाईस मिनट तक कर सकते हैं। तो कैसा लगा आपको हमारा ये आज का कार्यक्रम, हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें। नमस्कार।